नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आपका Love Guru Mk YouTube channel में। जी हाँ दोस्तों, आज जो आपके लिए हम टॉपिक लेकर आए हैं वो आपकी ज़िंदगी का खास टॉपिक हो सकता है अगर आप भी बहुत ही चिंतित हैं अपनी शादी को लेकर। जी हाँ दोस्तों, आपकी शादी की उम्र है कि बढ़ती जा रही है और शादी के लिए कोई वर वधू नहीं मिल रही है, तो ऐसे में आपकी टेंशन और भी ज़्यादा बढ़ जाती है। दोस्तों हमारी इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। जी हाँ दोस्तों, आपका ये काम हम बना कर देंगे, बड़ी आसानी के साथ आपका काम बनेगा। तो दोस्तों कैसे आप अपनी शादी कर सकते हैं इसकी पूरी जानकारी मैं आपको देने जा रहा हूँ। दोस्तों यदि किसी लड़के या लड़की के लिए मनपसंद वर या वधू नहीं मिल रहा हो या फिर शादी में कोई ना कोई बाधा आ जाती है तो इस तो दोस्तों इससे ना सिर्फ लड़का या लड़की परेशान रहते हैं बल्कि उनका पूरा परिवार ही परेशान रहना शुरू हो जाता है। दोस्तों बात लड़की की हो तो माता-पिता के लिए परेशानी की बात और भी ज़्यादा बढ़ जाती है, क्योंकि दोस्तों एक बच्ची का विवाह करना बड़ा मुश्किल कार्य हो जाता है। तो दोस्तों कई बार ऐसे उदाहरण भी होते हैं कि किसी के बच्चों के चट मंगनी पट ब्याह भी हो जाते हैं दोस्तों, और कोई लंबे समय तक संघर्ष ही करता रहता है। तो वैसे विवाह का मामला भी ऐसा होता है कि जल्दबाजी में कोई फैसला लिया नहीं जा सकता और सोच समझ कर आगे बढ़ने में कभी-कभी बहुत देर हो जाती है। तो दोस्तों अगर आप बहुत ही ज़्यादा चिंतित रहने लगे हैं इस बात को लेकर कि क्या आपकी शादी हो भी पाएगी या नहीं, क्योंकि आपके रिश्ते तो आते हैं लेकिन कभी भी आपका वो रिश्ता पूरा नहीं होता, तो ऐसे में दोस्तों आइए हम आपको बताते हैं कि किस प्रकार की बाधाएं आपके जीवन में आ रही हैं और दोस्तों क्या कारण हो सकता है जिससे कोई शादी नहीं हो पा रही है। तो दोस्तों नंबर एक होता है कुंडली में दोष होने के कारण, ग्रह अनुकूल नहीं होने के कारण, नंबर तीन होता है मांगलिक होने के कारण। जी हाँ दोस्तों, अगर इस तरह की समस्याएं आपके जीवन में भी हैं, आपकी कुंडली में है, तो दोस्तों आपके विवाह में देरी आएंगी ही आएंगी। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले आप हमारे दिए नंबर पर एक बार जरूर कॉल करें और अपनी दोस्तों कुंडली चेक करवाएं। कुंडली में अगर किसी प्रकार का mangalik dosh है तो वो देखें, उसके उपाय करें। इसके अलावा कुंडली में दोष और भी हो सकते हैं, जैसे कि दोस्तों आपके ग्रह नक्षत्र अच्छे नहीं चल रहे हैं, आपके ग्रह नहीं अच्छे चल रहे हैं, तो उसके लिए कुछ उपाय करने पड़ेंगे जिससे कि आपकी विवाह में जितनी भी समस्याएं हैं उनसे समाधान आपको मिलेगा। तो इसके लिए एक उपाय मैं आपको देने जा रहा हूं, जिसे आप ध्यानपूर्वक सुनिएगा। यह है, हर सोमवार को बारह सौ ग्राम चने की दाल लेकर इसमें सवा लीटर कच्चे दूध का दान करें। जब तक शादी नहीं हो जाती तब तक ऐसा करना ही आपके लिए बेहतर रहेगा। लड़की की shadi me deri होने से भगवान शिव की उपासना करनी चाहिए। पांच नारियल लेकर भगवान शिव की फोटो या भगवान शिव की मूर्ति के आगे रखकर ओम श्री वर प्रदाय श्री नमः नाम का जाप करना है। मंत्र की पांच माला जाप करना होगा और सभी नारियल मंदिर में अपने चढ़ा कर आने हैं और रोजाना दुर्गा सप्तशती का अपने जाप करना चाहिए। और किसी भी लड़के को शिवलिंग पर जाकर कच्चा दूध अर्पित करने से, निरंतर सोमवार को व्रत रखने से आपकी भी मनोकामना पूर्ति होगी और आपका भी बहुत ही जल्द एक अच्छा रिश्ता आपको मिल ही जाएगा और आपका प्रेम विवाह भी हो सकता है। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना, ये उपाय आपकी ज़िंदगी बदल सकते हैं। आपकी शादी में जितनी भी देरियां हैं उनको दोस्तों बहुत ही जल्दी आपकी शादी होने की कामना में बदल सकते हैं। तो हमारी इस वीडियो में आपके लिए इतना ही दोस्तों, तरह तरह के उपाय आपके लिए लेकर आते रहेंगे। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना।